हेलो एवरीवन, तो पंद्रह जुलाई के शिफ्ट थ्री का एग्जाम भी खत्म हो चुके हैं। तीनों शिफ्ट के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सबकी कंपाइल्ड पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड करा दूंगा, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और जो बाकी रिमेनिंग क्वेश्चन है वो भी आपको मिल जाएंगे। तो ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन मिल चुके हैं, जीके में सारे क्वेश्चन मिल गए हैं और थोड़ा लेवल इस शिफ्ट में बढ़ा हुआ दिखा। वो कौन कौन से टॉपिक से हम रागा पार्ट में डिस्कस कर लेंगे। इंग्लिश आपका बेसिक ईजी पूछा गया था, तो इंग्लिश के क्वेश्चन देखिए। पहला स्केरेड से सिनोनिम पूछा गया था। स्केरेड मतलब क्या होता है? किसी को डराना, फ्राइटफुल, अफ्रेड। नेक्स्ट आपका अटेंशन का एडजेक्टिव फॉर्म पूछा गया था। अटेंशन का एडजेक्टिव फॉर्म क्या होगा? अटेंटिव, जैसे he is attentive boy, ठीक है, अटेंटिव आपका एडजेक्टिव फॉर्म होगा यहाँ पे। नेक्स्ट आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखिए, दो पूछे गए थे, आपका ईडियम फ्रेज एक भी नहीं पूछा गया। A place where leather goods are made, tannery, ठीक है, a place where leather goods are made, tannery पूछा गया था। नेक्स्ट आपका पूछा गया था कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन क्या होता है? A person who regards whole world as country. तो कॉस्मोपॉलिटन उन्होंने बताया पूछा गया था, लेकिन ऑप्शन में क्या था ये नहीं पता, ये कंफर्म ऐसे पूछा गया था टैनरी का। तो जो टैनरी वर्ड है वो आपका केडी बुक से नहीं आया था, लेकिन कॉस्मोपॉलिटन और जो आपका एंटोनिम सिनोनिम है वो आपके पूछे गए थे। मतलब चार वोकैब के क्वेश्चन, उसमें तीन आपके kd publication की बुक से डायरेक्ट पूछे गए थे। स्पेलिंग का क्वेश्चन कोई भी नहीं आया है शिफ्ट में, ठीक है। प्रेपोजिशन का क्वेश्चन आया था अक्यूज्ड ऑफ, वो कह रहे थे दो क्वेश्चन पूछे गए थे प्रेपोजिशन के, एक क्वेश्चन उन्होंने बताया अक्यूज के साथ प्रेपोजिशन बतानी थी तो ऑफ आती है। जो मैंने आपको पीडीएफ दी थी उसमें भी ये था, अक्यूज के साथ ऑफ आता है। नेक्स्ट आपका पैसेज में चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और एक वोकैब का क्वेश्चन भी था, क्या था? डिक्राइंग। डिक्राइंग का सिमिलर में बताना था। डिक्राइंग मतलब होता है किसी को छोड़ देना, डिनाउंस करना, कंडेम करना। तो पैसेज दयानंद सरस्वती जी पे था, ईजी थी इंग्लिश ओवरऑल, पैसेज भी ज़्यादा टफ नहीं बताया उन्होंने, उन्होंने बताया सही था, मतलब मॉडरेट टाइप समझ सकते हैं, लेकिन इतना मुश्किल नहीं था कि आंसर ना निकल पाए। तो इंग्लिश का ओवरऑल लेवल ईजी रहा, तो इंग्लिश में कुछ ज़्यादा चेंज नहीं हुए, लेकिन रागा में इस बार चेंजेस देखने को मिले। अब देख लेते हैं कॉमन एरर का। कॉमन एरर में अ लॉट ऑफ करके उन्होंने कुछ क्वेश्चन बताया, उन्हें याद नहीं था कन्फर्म, तो अ लॉट ऑफ करके एक एरर का क्वेश्चन था और एक डिग्री से था। तो डिग्री से हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अभी शिफ्ट वन में भी और टू में भी क्वेश्चन था डिग्री से, तो यहाँ पे भी वन ऑफ the के बाद सुपरलेटिव डिग्री का यूज होना था, ऐसे उन्होंने कुछ बताया था। तो क्वेश्चन क्या था उस अकॉर्डिंग पता चलेगा, सुपरलेटिव का उपयोग होना था यहाँ पे, तो सुपरलेटिव डिग्री वाला क्वेश्चन यहाँ पे फिर से पूछा गया। तो नेक्स्ट आपका एंटोनिम से क्वेश्चन था। एंटोनिम क्या पूछा? विजिलेंट। विजिलेंट मतलब होता है केयरफुल, अटेंटिव। तो यहाँ पे क्या होगा? एंटोनिम होगा इनअटेंटिव और नेग्लिजेंट। तो जितने भी क्वेश्चन थे बारह तेरह क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए हैं इंग्लिश के, और जो बाकी क्वेश्चन पता चलेंगे तो मैं उसको टेलीग्राम चैनल पे क्विज की फॉर्म में आपको डाल दूंगा। नेक्स्ट आप बात कर लेते हैं रागा की। रागा की बात करें तो रागा का लेवल इंक्रीज हुआ है, ठीक है। कई लोग बता रहे हैं कि रागा में अब टाइम टेकिंग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मैथ्स भी थोड़ी टाइम टेकिंग थी, ठीक है। और जो रागा आ रही है मतलब आपकी जो रीजनिंग पार्ट आ रहा है वो भी थोड़ा टाइम टेकिंग आ रहा है, लेकिन जीके आसान चल रही है। जैसे Kanha national park direct question था जो मैंने करवाया था आपको नेशनल पार्क वाला, पीडीएफ भी होगी उसकी। सुबह भी पूछा गया था बंदीपुर कर्नाटक में, वो भी वहीं से था। कान्हा नेशनल पार्क का पूछा गया है, ये कहाँ पड़ता है अपना? मध्य प्रदेश में पड़ता है कान्हा नेशनल पार्क, ये बाघों के लिए बनाया गया था।
और राइट टू प्रॉपर्टी पूछा गया था, मतलब क्वेश्चन ऐसे था कि मूल अधिकारों में से चार ऑप्शन में मूल अधिकार दे रखे थे, मौलिक अधिकार दे रखे थे, और बताना था कौन सा मौलिक अधिकार अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। तो संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी, अब मौलिक अधिकार नहीं है हमारा, ये क्या है, कानूनी अधिकार बन चुका है, आर्टिकल तीन सौ के अंतर्गत आता है अब ये। अब देखिए नेक्स्ट था डिफेंस मिनिस्टर से क्वेश्चन, मतलब हमारे प्रेजेंट डिफेंस मिनिस्टर कौन है, राजनाथ सिंह जी डिफेंस मिनिस्टर है। सिंपल क्वेश्चन था काफ़ी। स्टायरिन गैस लीक वाला पूछा था, एक्सीडेंट कहाँ हुआ था, ये I guess नवंबर दो हज़ार बीस में जो करंट अफेयर्स थे उनके अंदर होगा स्टायरिन, या नवंबर दिसंबर में होगा। स्टायरिन गैस लीक एक्सीडेंट कहाँ हुआ था, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में हुआ था आपका। चंद्रयान टू के लैंडर का नाम पूछा हुआ था, ये भी दो हज़ार बीस के करंट अफेयर में होगा, विक्रम नाम था, ये याद भी होगा आप लोगों को। अब ट्रिगो से देखिए थोड़ा लेवल बढ़ा है, ट्रिगो के दो क्वेश्चन पूछे गए, तो जिन्होंने ट्रिगो तैयार नहीं की, काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को मैं ऐसे जानता हूँ जिन्होंने ट्रिगो तैयारी नहीं करी है, करी भी है तो हाइट एंड डिस्टेंस वाले क्वेश्चन थोड़ा ना तैयार करे होंगे। ट्रिगो के देखिए बिल्कुल अलग क्वेश्चन पूछे गए, हाइट एंड डिस्टेंस से पूछ लिए दोनों क्वेश्चन। और आपका जो क्वेश्चन से मैथ के बता रहे थे, जो अलग टाइप के क्वेश्चन भी थे, जैसे परसेंटेज से कोई क्वेश्चन है तो थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पे स्पीड टाइम डिस्टेंस का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, उन्होंने जो बताया। प्रॉफिट लॉस का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, ठीक है। तो इन चैप्टर से कोई क्वेश्चन नहीं आया, जबकि पिछली शिफ्टों में इन चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जा रहा था। आपका मेंसुरेशन से क्वेश्चन आया था, जैसे ब्रेथ दे रखी थी थ्री टाइम्स है लेंथ के, और एरिया दे रखा है twenty four centimetre square, find करना पेरीमीटर। तो मेंसुरेशन का काफ़ी ईजी क्वेश्चन था ये, पंद्रह से बीस सेकंड में क्वेश्चन ईजिली हो सकता है। सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चन पूछा गया था, सीरीज के दो क्वेश्चन थे और सीरीज बता रहे थोड़ी टाइम टेकिंग थी। नेक्स्ट आपका परसेंटेज से क्वेश्चन था, सिंप्लीफिकेशन से में क्वेश्चन आ रहा है। नॉन वर्ब बता रहे थे, मॉडरेट लेवल थी, ईजी नहीं थी इतनी, चार क्वेश्चन पूछे गए थे। और एक और जी के क्वेश्चन था हमारा, हम्पी, हम्पी किस नदी पर है, हम्पी किस नदी के किनारे बना हुआ है, मतलब हम्पी के जो स्मारक है वो किस नदी के किनारे है, तुंगभद्रा नदी वहां पे बहती है, ठीक है, तुंगभद्रा। तो ये सारे क्वेश्चन थे। ब्लड रिलेशन वगैरह से कोई क्वेश्चन नहीं आया था। तो आप समझ पा रहे हैं जहाँ जहाँ लेवल बढ़ रहा है वहाँ पे आपको फोकस करने की जरूरत है। जैसे मैथ्स में अगर लेवल बढ़ रहा है तो आपको वही चीज़ फोकस करनी है। हर शिफ्ट में रिव्यू देते टाइम मैं आपको बताता हूँ कि टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, उसका मैक्सिमम यूटिलाइज करते हुए चलना है। तीस से चालीस सेकंड में अगर आंसर नहीं आ पा रहा है तो उस पर उससे ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है। अगर आपने ट्रिगो को तैयार नहीं करा है तो कोई बात नहीं, वहाँ पर जाके उस क्वेश्चन को देखे भी ना, उस पर टाइम भी ना लगाएं अगर हमें तैयार नहीं कराए। हाँ, अगर पूरा क्वेश्चन, पूरा पेपर सॉल्व होने के बाद टाइम बचता है तो ज़रूर उसमें टाइम इन्वेस्ट करें और कोशिश करें अगर आपको बेसिक्स पता है तो वो सॉल्व हो पाए, ठीक है। और जीके में आपको कमांड लेते हुए चलनी है। जीके क्वेश्चन आपको ट्राई करना है कि एक मिनट के अंदर जितने भी जीके क्वेश्चन हो सारे हो जाएं, क्योंकि एक साथ तो होते नहीं, तो मतलब पर क्वेश्चन आप समझिए दस से पंद्रह सेकंड आपको लगाने हैं, इससे भी कम टाइम में आप जीके क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। क्योंकि जीके क्वेश्चन में क्या होता है, हम लोग कभी कभी सोचने लग जाते हैं ये आंसर होगा यार, ये आंसर होगा, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आपको करेक्ट पता है तो टिक करें, अगर आपको दो ऑप्शन में डाउट लग रहा है तो भी आप टिक कर सकते हैं, लेकिन आपको कुछ नहीं पता, बिल्कुल अंदाजा ही नहीं है कि जीके का क्वेश्चन में कहाँ से होगा आंसर, तो बिल्कुल भी तुक्का मार के ना आए। नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा खतरनाक बन जाती है कभी कभी और आपको पास होने में दिक्कत कराएगी, कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाएंगे आप। तो तुक्का बिल्कुल ऐसे अंधा तुक्का नहीं लगाना है। हाँ, अगर आप एलिमिनेट कर पा रहे हैं तो तुक्का लगाने की कोशिश करें, ठीक है। तो यही था, बाकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आपने शिफ्ट में एग्जाम दिया था और आपको कोई और क्वेश्चन पता है, चाहे वो इंग्लिश का है, जीके का है, किसी का भी है, तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और अगर आपका आगे पेपर है तो मैसेज कर दीजिएगा मुझे रिव्यू देने के लिए। Thank you, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।